नमस्कार, Cnews Bharat में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ ऋचा सिंह। पितरों की आत्म तृप्ति के लिए जो भी कर्म श्रद्धा से किए जाते हैं वो श्राद्ध कहलाता है। श्राद्ध का तात्पर्य श्रद्धा से है। श्राद्ध पितरों की तिथियों के अनुसार किया जाता है। शास्त्रों में पितृपक्ष का समय अपने आप में बेहद अहम माना गया है। आपको बता दें कि इस दौरान लोग अपने पूर्वजों के नाम से तर्पण करते हैं और दान पुण्य करते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार इस साल पितृपक्ष 17 सितंबर से शुरू होगा। ऐसा माना जाता है कि इस दौरान जो लोग पिंड दान करते हैं उन्हें पितृदोष से छुटकारा मिलता है, साथ ही मोक्ष की प्राप्ति होती है। लेकिन ऐसे समय में कई नियमों का पालन किया जाना जरूरी है। ऐसे में चलिए आपको बताते हैं कि आखिर तर्पण क्या होता है और तर्पण में कौन से नियमों का पालन करना चाहिए। शास्त्रों में कहा गया है कि पितृपक्ष में अपने पितरों के निमित्त जो अपनी सामर्थ्य के अनुरूप शास्त्र विधि से श्रद्धापूर्वक श्राद्ध करता है उसके सारे कार्य बन जाते हैं और घर परिवार, व्यवसाय तथा आजीविका में उन्नति होती है। साथ ही कार्य, व्यापार, शिक्षा अथवा वंश वृद्धि में आ रही रुकावटें भी दूर होती हैं। इसलिए पितरों को प्रसन्न करने के लिए किए जाने वाला श्राद्ध को शास्त्रों में पितृ यज्ञ कहा गया है। पितरों के निमित्त किए जाने वाले श्राद्ध को लेकर कुछ खास नियम बनाए गए हैं जिनका पालन किया जाना जरूरी है। जैसे कि तर्पण के भी अपने अलग नियम हैं जिनका पालन करके श्राद्ध पूर्ण होता है। सबसे पहले तो जानिए इसकी विधि। जिस दिन आपके घर श्राद्ध तिथि हो उस दिन सूर्योदय से लेकर दिन के 12 बजे तक ही श्राद्ध करते। इसके पहले ही ब्राह्मण से तर्पण आदि करा लिया जाए। सुबह स्नान के बाद देव स्थान और पितृ स्थान को गंगा जल से पवित्र करना चाहिए। घर की महिलाएं शुद्ध होकर पितरों के लिए भोजन बनाएं। जो श्राद्ध के अधिकारी व्यक्ति हैं, जैसे श्रेष्ठ ब्राह्मण या कुल के अधिकारी, जो दामाद, भतीजा आदि हो सकते हैं, उन्हें न्योता देकर बुलाएं। इस दिन निमंत्रित ब्राह्मण के पैर धोने चाहिए। अभिमुख होकर तिल और जल लेकर पितृ तीर्थ से संकल्प करें। इसके बाद भोजन वाली अथवा पत्ते पर ब्राह्मण के लिए भोजन परोसें। प्रसन्न चित्त होकर भोजन परोसें। भोजन के बाद यथाशक्ति दक्षिणा और अन्य सामग्री दान करें।
गौ, भूमि, तिल, स्वर्ण, घी, वस्त्र, अनाज, गुड़, चांदी और नमक का दान करें। इसके अलावा कुछ और भी बातें हैं जिनका ध्यान रखना बेहद जरूरी होता है, जैसे ब्राह्मण भोजन से पहले पंच बलि यानी गाय, कुत्ते, कौवे, देवता और चींटी के लिए भोजन सामग्री पत्ते पर निकालें। श्राद्ध तिथि वाले दिन तेल लगाने, दूसरे का अन्न खाने और स्त्री प्रसंग से परहेज करें। श्राद्ध में राजमा, मसूर, अरहर, गाजर, कुम्हड़ा, गोल लौकी, बैगन, शलजम, हींग, प्याज, लहसुन, काला नमक, काला जीरा, सिंघाड़ा, जामुन, पिपली, कैथ, महुआ, चना, ये वस्तुएं वर्जित हैं। देखा जाए तो हिंदू धर्म में श्राद्ध और तर्पण को अत्यधिक महत्व दिया गया है। ये प्रक्रिया पितरों के प्रति श्रद्धा और कृतज्ञता व्यक्त करने का एक तरीका है। शास्त्रों के अनुसार श्राद्ध और तर्पण से पितरों की आत्मा को शांति मिलती है और उनकी कृपा से परिवार में सुख, शांति और समृद्धि आती है। पितृपक्ष के दौरान श्राद्ध, तर्पण और पिंडदान बड़ी संख्या में किया जाता है। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहिए Cnews Bharat, हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।